Episode 28 X episode की स्टार्टिंग में एक बंदा कुछ चोरी करने के लिए एक बिल्डिंग में आ रहा है, लेकिन हमारे टाइटन उसके पीछे जाते हैं चुपके से। एंड रॉबिन एक स्पीच देता है जिसे अगर आप खुद सुनेंगे तो बेटर रहेगा।
अच्छाई है और बुराई है। यहाँ कुछ लोग जुर्म करते हैं और कुछ जुर्म को रोकते हैं। दो दिशाएं हैं, वैसी ही अलग जैसे कि रात और दिन, और उन दोनों के बीच एक साफ रेखा है, या कम से कम ऐसी होनी चाहिए।
फिर इसके बाद जब टाइटन उसके पास पहुंचते हैं एंड वो अपनी आइडेंटिटी रिवील करता है और वो red x होता है। Red x मुझे लगा रॉबिन red x है, लेकिन red x कहता है दोबारा सोच लो बच्चे, और उन पर हमला करना स्टार्ट कर देता है। टाइटन्स उसे लड़ते हैं लेकिन red x उन्हें बड़ी आसानी से हरा देता है। फिर जब रॉबिन उसे लड़ता है और पूछता है कि तुम हो कौन, तब red x जवाब देता है कि अगर मुझे अपनी आइडेंटिटी रिवील ही करनी होती तो मैं ये मास्क क्यों लगाता। फिर रॉबिन एंड red x लड़ते हैं एंड red x के मूव्स काफी ज्यादा रॉबिन के मूव्स जैसे हैं। एंड जब red x जाने वाला होता है तभी उसका टेलीपोर्टर खराब होता है एंड रॉबिन उसके पीछे आता है, बट red x वहां से जाने में कामयाब हो जाता है। फिर टाइटन्स को शक होता है कि ये रॉबिन ही है या फिर पहले की तरह एक होलोग्राम। रॉबिन कहता है मैं रियल हूँ, वो शख्स मेरा सूट लेके भागा है। और टाइटन्स कहते हैं क्यों? फिर रॉबिन कहता है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं पता लगा के रहूंगा चाहे जो हो जाए। फिर रॉबिन कहता है मैं पहले एक अच्छा इंसान था जो पहले बुरे इंसानों को पकड़ता था, लेकिन एक बुरे इंसान को पकड़ने के लिए मुझे बुराई का रास्ता लेना पड़ा, जो कि मेरी जिंदगी का सबसे बुरा फैसला था। उस फैसले की वजह से मैं अपनी जान और अपने दोस्त दोनों को आ सकता था। फिर उस हादसे के बाद मैंने ये रास्ता कभी नहीं चुना और दोबारा सच्चाई के मार्ग पे चला गया, लेकिन अब कोई और उसी मार्ग पे जा रहा है और उसका जिम्मेदार मैं हूँ। टाइटन red x को ट्रेस करने की कोशिश करते हैं लेकिन उनको कुछ नहीं मिलता। फिर बीस्ट बॉय कहता है हे मुझे लगता है red x एक दूसरा रॉबिन है, लेकिन कोई भी इसकी बात पे ध्यान नहीं देता। फिर इसके बाद रॉबिन आता है और कहता है हमने बहुत वक्त बर्बाद कर दिया, अब और नहीं, उस सूट को चलाने के लिए जेनोथियम चाहिए और red x उसके पीछे ही होगा। टाइटन शॉक हो जाते हैं सवाई बीस्ट बॉय के। और साइबो कहता है तुमने इतनी खतरनाक चीज को एक सूट में क्यों रखा? रॉबिन कहता है वो एक गलती थी जो कि अब मैं सुधारूंगा। फिर रॉबिन एक लैब में जाता है और एक प्रोफेसर चैंग से लड़ता है और पूछता है कि जेनोथियम कहाँ है, लेकिन प्रोफेसर कहता है कि मेरे पास अब और जेनोथियम नहीं है। लेकिन रॉबिन को ये पता चलता है कि जेनोथियम एक हाई सिक्योरिटी लैब में है। और रॉबिन टाइटस को कांटेक्ट करता है और कहता है कि हमें उस लैब की और और निगरानी रखनी होगी ताकि red x वहां पर ना पहुंच। लेकिन साइबॉर्ग पे हमला होता है और सब रॉबिन की दिए लोकेशन पे आ जाते हैं सिवाय साइबॉर्ग के। लेकिन रॉबिन कहता है अगर साइबॉर्ग कुछ हुआ तो इसका जिम्मेदार सिर्फ मैं हूंगा। फिर तभी red x आता है, red x उन पे अटैक कर कर लैब के अंदर चले जाता है। फिर रॉबिन लैब के अंदर जाने को कहता है और फिर एक एक कर कर टाइटन्स पे हमले होते हैं। फिर सिर्फ रॉबिन ही अकेला बचता है एंड then उसका सामना red x से दोबारा होता है, लेकिन red x सिर्फ उसे एक जरिए की तरह इस्तेमाल करा था अपने मकसद तक पहुँचने के लिए। एंड देन जब वो अपने मकसद पे पहुँच जाता है और उसे लगता है कि रॉबिन अब उसका पीछा नहीं करेगा, तभी सरप्राइज रॉबिन आ जाता है और फिर red x वर्सेस रॉबिन दोबारा चलता है। रॉबिन दोबारा पूछता है कि आखिर तुम हो कौन और ये तुम क्यों कर रहे हो? फिर red x जवाब देता है, जो मैं चाहूंगा मैं वही करूंगा और मुझसे तुम्हारे शहर को कोई खतरा नहीं है, मैं बस यहाँ पे कुछ अपनी चीजें लेने आया हूँ, उसके बाद मैं चला जाऊंगा। फिर रॉबिन कहता है तुम बस एक चोर हो। हाँ, फिर red x कहता है यकीन मानो बच्चे, अगर तुम मेरी कहानी सुनोगे तो तुम मुझे इतना भी बुरा नहीं समझोगे। फिर प्रोफेसर चैंग के काफी सारे बंदे आते हैं और उन दोनों पे अटैक करते हैं। एंड द प्रोफेसर चैंग एक वीडियो कॉल के जरिए रॉबिन से कहता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्र है कि तुमने मेरे लिए इतना ज़्यादा जेनोथियम ढूंढ के दिया, तुम्हें अंदाजा भी है कि मैं इतने सारे जेनोथियम से क्या कर सकता हूँ, मैं पूरे शहर को उड़ा सकता हूँ और अगर तुमने मुझे रोकने की कोशिश की तो तुम्हारे दोस्त मारे आएंगे। फिर रॉबिन red x को एक पिंजरे में बंद कर कर कहता है कि तुम्हारी जो वैसे अब शहर खतरे में है, अगर तुम मेरा साथ देना चाहते हो तो आओ, क्योंकि ये हम दोनों की गलती है, वरना यहाँ पे सड़े रहो। और फिर red x कहता है मुझे कोई हीरो बनने का शौक नहीं है। तो रॉबिन कहता है तो मुझे माफ करना, मैं तुम्हें यही छोड़ के जा रहा हूँ जब तक पुलिस नहीं आती। फिर दूसरी तरफ प्रोफेसर चैंग अपना सेटअप करने में लगा हुआ है इस आस में कि रॉबिन अब नहीं आएगा, लेकिन रॉबिन आता है और उसके बंदों से लड़ता है, लेकिन प्रोफेसर चैंग गलती से वो बीम टाइटन टावर पे शूट कर देता है और रॉबिन बहुत गुस्सा हो जाता है। लेकिन प्रोफेसर चैंग तब भी नहीं रुकता, वो रॉबिन पे बीम फायर करने की कोशिश करता है, लेकिन red x आकर उन्हें बचा लेता है। एंड देन रॉबिन कहता है कि तुम्हें तो हीरो नहीं बना था ना, लेकिन red x कहता है मुझे हीरो बनना आता है। उसके बाद ये दोनों मिलकर सबसे लड़ते हैं और सबके छक्के छुड़ा देते हैं एंड प्रोफेसर चैंग को भी पकड़ लेते हैं। लेकिन red x कहता है अब मुझे जाना होगा जेनोथियम लेके, लेकिन रॉबिन कहते हैं जल्दी भी क्या है, वैसे भी जेनोथियम इसके बिना नहीं चलेगा। और वो red x की बेल्ट होती है जो कि जो कि टेलीपोर्टेशन के लिए चाहिए होती है, बेल्ट नहीं तो जेनोथियम का कोई काम नहीं है। फिर red x वहां से भागने में कामयाब हो जाता है एंड देन सब सुरक्षित हो जाता है। लेकिन तुम रॉबिन की स्पीच सुन लो दोबारा।
क्या एक अच्छा काम उसे हीरो बना देगा? एक छोटी सी गलती के लिए क्या मुझे इस सब का दोषी माना जाएगा? अंत में मैं बस इतना जानता हूं कि इन सब सवालों का जवाब पाना आसान नहीं है। जवाब तो आसानी से मिलने चाहिए, पर मिलते नहीं।